अप्लाई एक्शन और अप्लाई लास्ट फ़िल्टर बटन की सहायता से आप एल्बम डिज़ाइन करने के बाद फ़ोटोग्राफ्स में एक्शन या फिर फ़िल्टर रन कर सकते हैं। कैसे करना है ये देखिए। सबसे पहले मैं यहाँ पर से कुछ फ्रेम्स बना लूँगा। मैंने एरिया सेलेक्ट किया और यहाँ पर मैं कुछ फ्रेम बना लेता हूँ। क्रिएट फ्रेम, मैं नॉर्मल फ्रेम बना रहा हूँ, बाकी आप डिजाइनर फ्रेम्स बना सकते हैं। कैसे बनाना है मैंने आपको बताया है। अब मैं यहाँ पर तीन वर्टिकल फ्रेम्स बना लेता हूँ। मैंने यहाँ पर इतना एरिया सेलेक्ट किया, फ्रेम जनरेटर, यहाँ पर मुझे रॉ थ्री चाहिए, वर्टिकल चाहिए, क्रिएट फ्रेम्स, यहाँ पर तीन वर्टिकल फ्रेम्स बन जाएंगे। ये देखिए। अब मैं इन सब में फ़ोटोग्राफ्स फिल कर देता हूँ। मैं ऑटोमेटिक फ़ोटो फिल कर देता हूँ फिल फ़ोटो बटन की सहायता से। सभी फ्रेम्स में फ़ोटोज ऑटोमेटिक फिल हो गई है। और अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर अप्लाई एक्शन और अप्लाई लास्ट फिल्टर के बारे में। ये देखिए, मैंने डेस्कटॉप में दस हज़ार फ्री एक्शन एक फ़ोल्डर बना के रखा है और उसमें ढेर सारे मैंने एक्शन रखे हैं। इस सॉफ्टवेयर के साथ आपको ये एक्शन भी मिलेगा। जैसे मैं बेस्ट या फिर यहाँ पर black and white Photoshop action ये सेलेक्ट करता हूँ और डबल क्लिक करके इस एक्शन को मैं इंस्टॉल कर लूँगा। फ़िलहाल आप देखिए फ़ोटोशॉप में विंडो के अंदर एक्शन, एक भी एक्शन इंस्टॉल नहीं है, लेकिन जैसे ही मैं किसी भी एक्शन पे डबल क्लिक करूँगा वो इंस्टॉल हो जाएगा फ़ोटोशॉप में। ये देखिए black and white Photoshop action यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पर आप बटन मोड करके इसे देख सकते हैं। ये देखिए इतने सारे एक्शन हैं। अगर आप इन्हें फ़ोटोशॉप से डायरेक्टली अप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो अप्लाई नहीं होता है। जैसे ये देखिए, मैंने इन दोनों फ़ोटो को सेलेक्ट किया, black and white Photoshop action one select किया, तो यहाँ पर आप देखिए कुछ प्रोसेस हुई लेकिन इसमें अप्लाई नहीं हुआ है। तो मैं कंट्रोल जेड या फिर गो बैक बटन पर क्लिक करके वापस चले जाऊँगा। ये देखिए यहाँ पर दिया हुआ है अप्लाई एक्शन। मैं फ़ोटो सेलेक्ट कर लूँगा, अप्लाई एक्शन बटन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर से सारे एक्शन आ जाएंगे। आप फोटोशॉप में जो भी एक्शन लोड करेंगे वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए black and white Photoshop action, action one two three, मैंने एक्शन वन सेलेक्ट किया, रन। तो ये जो दो फोटो हैं उसमें वो ब्लैक एंड वाइट फोटोशॉप का एक्शन अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए अप्लाई हो गया है। अगर आपको वापस जाना है तो आप अंडू बटन पे क्लिक कीजिए, वापस चले जाएंगे। इसे क्लोज करना है, क्लोज कर दीजिए। फॉर एग्जांपल मैंने ये फ़ोटो, ये, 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 मैंने इतने सारे फोटोग्राफ्स को सेलेक्ट किया, अप्लाई एक्शन। आप कोई सा भी एक्शन यहाँ पर से सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैंने 20 नंबर का एक्शन सेलेक्ट किया, रन बटन पे क्लिक किया, तो सभी सेलेक्ट किए हुए फ़ोटो में वो एक्शन अप्लाई हो जाएगा। आप देख सकते हैं सभी फ़ोटो एक एक करके नए टैब में ओपन होते जा रहे हैं, उसमें एक्शन अप्लाई होता जा रहा है और वो वापस अपनी जगह पे जाके सेट होते जा रहे हैं।
इस सॉफ्टवेयर के साथ आपको दस हज़ार कलर टोन के एक्शन मिलने वाले हैं, जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। बस आपको उन्हें फ़ोटोशॉप में लोड करना है और यहाँ से कोई सा भी एक्शन सेलेक्ट करना है और रन बटन पर क्लिक करके आपके सभी सेलेक्ट किए हुए फ़ोटो में उसे अप्लाई कर लेना है। Go back, go back, okay. जैसे ये देखिए, मैंने ये चार फ़ोटो को सेलेक्ट किया, शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए अप्लाई एक्शन, मैंने एक्शन सेलेक्ट कर लिया 15 नंबर का, रन। तो मैंने जो चार फ़ोटो सेलेक्ट किया था उसमें 15 नंबर का एक्शन अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए एक्शन अप्लाई हो चुका है। अंडू करने के लिए इस बटन पे क्लिक कीजिए, रीडू करने के लिए इस बटन पे क्लिक कीजिए। आप इसे अंडू कर सकते हैं और आपको अच्छा नहीं लगता है तो फिर कोई दूसरा एक्शन, जैसे मैंने एक्शन 28 ले लिया, रन कर दिया, तो 28 नंबर का एक्शन सभी फ़ोटो में रन हो जाएगा। ये देखिए वो एक्शन रन हो चुका है। तो इस तरीके से रन एक्शन बटन की सहायता से आप किसी भी एक्शन को एल्बम डिजाइनिंग के दौरान इस्तेमाल कर सकते हैं। आप खुद से भी एक्शन बना सकते हैं और उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैं गो बैक बटन पर क्लिक करके वापस चले जाता हूँ। अब हम देखते हैं अप्लाई लास्ट फिल्टर ऑप्शन के बारे में। आप कोई सा भी फ़ोटो सेलेक्ट कीजिए, सभी photo as a smart object fill होते हैं। आप लेयर पैनल में इस स्मार्ट ऑब्जेक्ट के आइकॉन पे डबल क्लिक करेंगे तो वो फ़ोटो एक नए टैब में ओपन हो जाएगा। अब इसमें आप कोई सा भी फ़िल्टर अप्लाई कर सकते हैं। आपने फ़ोटोशॉप में जो भी फ़िल्टर इंस्टॉल करके रखा होगा, जैसे यहाँ पर मैंने पोर्ट्रेचर इंस्टॉल करके रखा है, उसे मैं यहाँ पर अप्लाई कर दूंगा और फिर बाकी सब में अप्लाई कर सकता हूँ। या फिर कैमरा रॉ फिल्टर में मैं गया, ये फ़ोटो कैमरा रॉ फिल्टर में ओपन हो जाएगा। जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने इसका एक्सपोजर ऐसे बढ़ा दिया, ओके किया और इसे मैं क्लोज कर लूँगा, यस कर लूँगा। तो एक फ़ोटो में मैंने क्या कर दिया है, एक्सपोजर बढ़ा दिया है। किससे? फ़िल्टर से, कैमरा रॉ फिल्टर से। तो ये जो फ़िल्टर मैंने इस्तेमाल किया है उस फ़िल्टर को मैं बाकी सभी फ़ोटो के साथ रिपीट कर सकता हूँ। ये देखिए अप्लाई लास्ट फ़िल्टर का यहाँ पर बटन है। आपको क्या करना है, जिन भी फ़ोटोग्राफ्स में आपको वो लास्ट फ़िल्टर अप्लाई करना है उसे आपको सेलेक्ट करना है, अप्लाई लास्ट फ़िल्टर बटन पे क्लिक करना है। तो जो लास्ट फ़िल्टर जो हमने कैमरा रॉ का फ़िल्टर अप्लाई किया था वो बाकी फ़ोटोग्राफ्स में अप्लाई हो जाएंगे। ये देखिए सभी में ब्राइटनेस बढ़ गई है। जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट है, स्मार्ट ऑब्जेक्ट के आइकॉन पे क्लिक करूँगा और दूसरे टैब में ओपन हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर कोई सा एक फ़िल्टर अप्लाई कर दूँगा। मैं फ़िल्टर में गया, कैमरा रॉ फिल्टर में गया और इसे मैंने कर दिया, चलिए black and white grey scale, okay. इसे मैंने कर दिया क्लोज। क्लोज करते समय आपको यस करना है।
एक फ़ोटो में हमने फ़िल्टर अप्लाई कर लिया है, उस फ़िल्टर को अब हमें बाकी के फ़ोटो में अप्लाई करना है। तो आपको क्या करना है, बाकी के फोटोग्राफ सेलेक्ट करना है, अप्लाई लास्ट फ़िल्टर, और जितना भी फोटोग्राफ्स आपने सेलेक्ट किया है उसमें वो लास्ट फ़िल्टर अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। आपको वापस जाना है, आप गो बैक बटन पे क्लिक करके वापस जा सकते हैं। ये देखिए, मतलब अप्लाई लास्ट फ़िल्टर क्या काम करता है, आपको एक फ़ोटो में फ़िल्टर अप्लाई करना है और उसके बाद आप उसको रिपीट कर सकते हैं। जैसे मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया, आपको क्या करना है, लेयर पैनल में उसके स्मार्ट ऑब्जेक्ट वाले आइकॉन पे डबल क्लिक करना है, उससे वो फ़ोटो एक नए टैब में ओपन हो जाएगा। फ़िल्टर के अंदर जाना है, कोई सा भी फ़िल्टर, जस्ट फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर ब्लर वाला ऑप्शन बताता हूँ। ये ब्लर कर दिया मैंने, मैं बस एक नॉर्मली बता रहा हूँ एग्जांपल के लिए, ब्लर नहीं करना होता है आपको। इसे क्लोज कीजिए, यस कर दीजिए। अब ये फ़िल्टर मुझे किसी दूसरे फ़ोटो में अप्लाई करना है, मुझे इस पर अप्लाई करना है, मुझे इस पर अप्लाई करना है, मुझे इस पर अप्लाई करना है। अप्लाई लास्ट फ़िल्टर, तो जो भी फ़ोटो मैंने सेलेक्ट किया है उसमें वो फ़िल्टर अप्लाई हो जाएगा। प्रोसेस हो रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए प्रोसेस कंप्लीट हो गया। मैंने एक फ़ोटो को ब्लर किया था और बाकी फ़ोटो में भी वो ब्लर अप्लाई हो गया है। मतलब आप लास्ट में जो भी फ़िल्टर अप्लाई करेंगे, जैसे एक फ़ोटो में आपने कैमरा रॉ फ़िल्टर अप्लाई कर दिया या फिर एक फ़ोटो में आपने पोर्ट्रेचर अप्लाई कर दिया और फिर बाकी के फ़ोटो को सेलेक्ट करके अप्लाई लास्ट फ़िल्टर बटन पे आप क्लिक करेंगे तो पोर्ट्रेचर बाकी के सेलेक्ट किए हुए फ़ोटो में भी अप्लाई हो जाएगा। गो बैक, गो बैक। तो अभी हमने देखा अप्लाई एक्शन के बारे में और अप्लाई लास्ट फ़िल्टर के बारे में, और मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ, इस सॉफ्टवेयर के साथ आपको दस हज़ार के करीब कलर टोन से रिलेटेड एक्शन मिलेंगे जिसका इस्तेमाल आप एल्बम डिजाइनिंग के दौरान कर सकते हैं।